Hey guys, hello everyone. Subscribe to QCL and hit the press the bell icon. कैसे हैं आप लोग? दोस्तों बेल आइकन को प्रेस कर लें और नए लोग प्लीज़ QCL को सब्सक्राइब कर लें। कल के लोगों ने वीडियोस को वीडियोस जो भी आ रहे हैं उन तमाम वीडियोस को और कल के वीडियो को बहुत कम लोगों ने वॉच किया है। मुझे इस बात का बहुत दुख है, बहुत कम लोगों ने वीडियो वॉच की है। मैंने स्टेटस चेक किया था सुबह जाके, एटलीस्ट मैंने डेढ़ बजे सुबह नहीं कह सकते, आफ्टरनून में ये नियरेस्ट वन ओ क्लॉक मैंने स्टेटस चेक किया जाके, तो बहुत कम लोगों ने वॉच किया था। और मुझे इस बात की बहुत ही शिकायत है कि आप लोगों को जो कंटेंट भेजा जाता है प्लीज़ आप उस कंटेंट को ध्यान से देखा करें, कंप्लीट सुना करें। अगर आप मुझे रेगुलर और कंप्लीट सुनेंगे तो मैं आपको गारंटी देती हूँ जिस टॉपिक पर भी मैं आपको वीडियो भेजूँगी आपका वहाँ से कभी कोई क्वेश्चन मिस नहीं होगा। वीडियो अगर आपको अच्छी लगे तो प्लीज़ लाइक और शेयर ज़रूर करें, और लाइक और शेयर करने के साथ साथ रिक्वेस्ट ये रहेगी कि प्लीज़ कमेंट्स भी ज़रूर सेंड करें। कमेंट्स अच्छे अच्छे प्यारे से कमेंट्स भी भेजा करें। आज है 19 अप्रैल, नाइनटीन्थ ऑफ अप्रैल के current affair का पहला क्वेश्चन मैं आप लोगों के लिए ले रही हूँ। क्वेश्चन नंबर वन, हाल ही में वर्ल्ड हेरिटेज डे कब मनाया गया है? हाल ही में world heritage day, world heritage day कब मनाया गया है? विश्व धरोहर दिवस मनाया गया है एटीन्थ अप्रैल को। कब? एटीन्थ अप्रैल को। एटीन्थ अप्रैल को मनाया गया है वर्ल्ड हेरिटेज डे। अब ये मनाया क्यों जाता है? तो मानव, मानव विरासत को संरक्षित रखने, क्या मानव विरासत को, जो ह्यूमन, जो ह्यूमन प्रॉपर्टीज़ हैं, ह्यूमन बीइंग प्रॉपर्टीज़, जो ह्यूमन की प्रॉपर्टीज़ है उसको सुरक्षित रखने का, यानी संरक्षित रखने, सॉरी संरक्षित यानी कंजर्व, कंजर्वेट करने के लिए, और जो संगठन है उनके प्रयासों को चिन्हित करने के लिए। तो मानव विरा-, मानव विरासत को संरक्षित, संरक्षित रखने के लिए और संगठनों, मानव संगठनों द्वारा किए गए प्रयासों यानी एफर्ट्स को चिन्हित करने के लिए, यानी पॉइंट आउट करने के लिए, चिन्हित करने यानी समझते हैं ना चिन्ह, मतलब उनको निशानदेही करने के लिए मनाया जाता है विश्व धरोहर दिवस, वर्ल्ड हेरिटेज डे। कब? 18 अप्रैल को। अब ये इंपॉर्टेंट डे वाला क्वेश्चन है, प्लीज़ रिवाइज कीजिए। जितना रिवाइज करेंगे उतना आपको फायदा होगा, याद रखना है आपको। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में अभी विश्व बैंक और आईएमएफ की बैठक में भारत का प्रतिनिधित्व किसने किया है? विश्व बैंक और विकास विश्व बैंक और इन, ध्यान से सुनिए, विश्व बैंक बैंक और आईएमएफ की बैठक में भारत का प्रतिनिधित्व किसने किया है? विश्व बैंक और आईएमएफ, वर्ल्ड बैंक और आईएमएफ की एक बैठक में भारत का प्रतिनिधित्व किसने किया है? वर्ल्ड बैंक और आईएमएफ की बैठक में भारत का प्रतिनिधित्व किसने किया है? तो किया है हमारी जो फाइनेंस मिनिस्टर हैं प्रेजेंट टाइम की, निर्मला सीतारमन ने। निर, निर्मला सीतारमन ये हमारी प्रेजेंट टाइम की क्या है, फाइनेंस मिनिस्टर हैं और इन्होंने ही भारत का प्रतिनिधित्व किया है अपने देश का, किसमें? वर्ल्ड बैंक और आईएमएफ की जो ये आईएमएफ की द्वारा जो एक बैठक आयोजित की गई है इसमें, ठीक है। जो अब देखिए ये वर्ल्ड बैंक और आईएमएफ की एक साझी बैठक यानी दोनों की एक बैठक हुई है, तो इसमें भारत का प्रतिनिधित्व किया है। अब देखने वाली बात यह है कि ये वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के थ्रू ही है, क्या वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के थ्रू? और दूसरी चीज़ ये कि वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के थ्रू ये भी बात हुई है, और दूसरी बात ये भी है कि ये कोरोना वायरस का डिस्कशन हुआ है इसमें। किसका? कोरोना वायरस का डिस्कशन हुआ है। तो कोरोना वायरस का डिस्कशन हुआ है, वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के थ्रू हुई है, आईएमएफ और वर्ल्ड बैंक की बैठक है। ये चारों बातें आपको याद रखना है और उसमें भारत का प्रतिनिधित्व किया है हमारी प्रेजेंट टाइम की फाइनेंस मिनिस्टर निर्मला सीतारमन ने, ये आपको याद रखना है। दोस्तों ये वर्ल्ड बैंक की और आईएमएफ की बात है, तो वर्ल्ड बैंक, वर्ल्ड बैंक के बारे में बताती हूँ और आईएमएफ, आईएमएफ के बारे में सुनिए पहले। International monetary fund, international monetary fund, world bank, world bank क्या है? ये वर्ल्ड बैंक आपको बताया था कि जितने भी प्रोजेक्ट्स चलते हैं दुनिया भर के कंट्रीज़ के, उन तमाम कंट्रीज़ को लोन प्रोवाइड करता है। जो भी वर्ल्ड में कंट्रीज़ हैं जो प्रोजेक्ट्स का डिस्कशन करते हैं वर्ल्ड बैंक से और जो लोन चाहते हैं उनको ये लोन प्रोवाइड करता है। तो वर्ल्ड बैंक का कंसेप्ट ये आज याद रखिए कि वर्ल्ड बैंक जो बनता है ये भी दो ऑर्गेनाइजेशंस को मिला के बनता है। क्या वर्ल्ड बैंक भी दो ऑर्गेनाइजेशंस को मिला के बनता है? ये तो आपको पिछले बार भी बताया था कि वर्ल्ड में, और अक्सर बताती रहती हूँ कि वर्ल्ड में तमाम कंट्रीज इससे लोन ले सकती हैं अपने प्रोजेक्ट्स के लिए। लेकिन आज ये भी बता दूँ कि ये दो ऑर्गेनाइजेशंस मिलके बनाते हैं वर्ल्ड बैंक। क्या कौन कौन सा? एक है IBRD, international bank for reconstruction development, और दूसरा है आईडीए, इंटरनेशनल डेवलपमेंट एसोसिएशन। पहला कौन सा था? International bank for reconstruction development, और दूसरा कौन सा है?
इंटरनेशनल डेवलपमेंट एसोसिएशन, ये दोनों, क्योंकि वो देखिए international bank for reconstruction reconstruction development, वो रिकंस्ट्रक्शन के लिए, डेवलप के लिए काम करता है। और एक क्या है, इंटरनेशनल बैंक है, international bank for development association, एक डेवलपमेंट एसोसिएशन, दो कुल मिला के दोनों ही डेवलपमेंट के लिए काम कर रहे हैं, तो इसीलिए ये दो मिलके बने हैं वर्ल्ड बैंक। वर्ल्ड बैंक की स्थापना 1944 यानी 1944 में इसका स्टैब्लिशमेंट ईयर है। वॉशिंगटन डीसी में हेडक्वार्टर है और वॉशिंगटन डीसी के साथ साथ डेविड मालपास प्रेसिडेंट और Anshula Kant MD and CEO हैं। याद रखना है आपको। क्वेश्चन देखिए, हाल ही में अभी सर्वाधिक खाद्यान्न वितरण के मामले में किस राज्य सरकार ने अपना रिकॉर्ड बना लिया है? किस राज्य सरकार ने सर्वाधिक खाद्यान्न वितरण के मामले में एक रिकॉर्ड बनाया है? हाल ही में सर्वाधिक खाद्यान्न वितरण के मामले में किस राज्य सरकार ने रिकॉर्ड बना लिया है? तो यह उत्तर प्रदेश सरकार, उत्तर प्रदेश राज्य सरकार है। उत्तर प्रदेश सरकार ने लगभग तीन करोड़ लाभार्थी और तीन करोड़ लाभार्थियों को परिवार में कन्वर्ट करें तो ये कुछ पिछहत्तर लाख के आसपास परिवार होंगे। परिवार और तीन करोड़ लाभार्थियों को ये डेढ़ करोड़ डेढ़ करोड़ यानी 1.5 crore metric ton 1.5 crore metric ton चावल एक ही दिन में वितरित किए हैं, डिस्ट्रीब्यूट किए हैं। यानी कि समझिए 1.5 करोड़, ठीक है, और 1.5 करोड़ के साथ साथ क्या अगर फैमिली को देखें तो 75 मतलब 75 के आसपास जो है 75 लैक्स 75 लैक्स फैमिलीज होंगी और तीन करोड़ लाभार्थी मेंबर्स के हिसाब से देखें तो तीन करोड़ लाभार्थी इतने लोगों को एक ही दिन में 1.5 मैट्रिक टन करोड़ 1.5 करोड़ मैट्रिक टन राइस का डिस्ट्रीब्यूट किया है किसने? यूपी गवर्नमेंट ने एक ही दिन में चावल का, ठीक है, डिस्ट्रीब्यूशन किया है। अब देखिए यूपी गवर्नमेंट ने किया है चावल वितरित एक ही दिन में 1.5 करोड़ मैट्रिक टन, तो यूपी गवर्नमेंट की बात कर लेते हैं। उत्तर प्रदेश सरकार, Yogi Adityanath chief minister, Anandiben Patel governor, capital Lucknow, Gomti नदी के तट पर है, ये भी याद रखना है। राजकीय पुष्प पलाश, राजकीय वृक्ष अशोका, राजकीय पक्षी सारस या कहें क्रोच, और राजकीय पशु बारह सिंघा। उत्तर प्रदेश सरकार के बारे में अभी मैंने उत्तर प्रदेश का एक क्वेश्चन इंपॉर्टेंट लिया था, आपको पता था पूल टेस्टिंग, जिसमें बताया था कि अगर 10 सैंपल में अगर एक भी निगेटिव होगा तो सबको 10 को, को निगेटिव कंसीडर किया जाएगा। 10 में से एक भी पॉजिटिव हुआ कोरोना वायरस का तो ये 10 में से एक पॉजिटिव हुआ तो यानी दसों को पॉजिटिव कंसीडर किया जाएगा, उनकी फिर इंडिविजुअल टेस्टिंग होगी। यही थी पूल टेस्टिंग और यही यूपी ने अभी उत्तर प्रदेश राज्य सरकार ने शुरू की है। ये इंपॉर्टेंट है, याद बिल्कुल रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए। हाँ नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, किसान रथ ऐप का शुभारंभ अभी किसने किया है? किसान रथ ऐप का शुभारंभ अभी किसने किया है? तो ये हैं नरेंद्र सिंह तोमर। ये हमारे प्रेजेंट टाइम के कृषि मंत्री हैं और इन्होंने ही किसान रथ ऐप को अभी शुरू किया है। किसने लॉन्च किया है? हमारे प्रेजेंट टाइम के कृषि मंत्री यानी प्रेजेंट टाइम के एग्रीकल्चर एंड फ़ार्मिंग मिनिस्टर कौन है? नरेंद्र सिंह तोमर। इन्होंने लॉन्च किया है रथ, किसान रथ किसान रथ योजना ऐप को, किसान रथ योजना ऐप को। अब देखिए ये है क्या? किसानों को मंडी में अनाज ले जाने के लिए ट्रैक्टर्स की ज़रूरत पड़ती है। सभी के तो अपने ट्रैक्टर्स नहीं होते, किसी को रेंट पे भी लेने पड़ते हैं। तो ट्रैक्टर चाहे रेंट पे लेने पड़े तो भी वो मंडी में जल्दी से जल्दी अपना अनाज, गल्ला वगैरह पहुँचा सकें, इसके लिए वो ट्रैक्टर बुक कर सकते हैं इस किसान रथ ऐप के थ्रू, किसान रथ ऐप के थ्रू। तो किसान रथ ऐप को शुरू किया है नरेंद्र सिंह तोमर प्रेजेंट टाइम के कृषि मंत्री ने। दूसरी बात, कुछ ऐसी भी चीज़ें हैं जो जल्दी ख़राब हो जाती है। सबसे रिसेंट एग्जाम्पल लें तो टमाटर का ही बनेगा। रिसेंट लें, क्योंकि जो जल्दी ख़राब होने वाली चीज़ें हैं तो और और या फिर और सब्जियां हैं, कई सारी सब्जियां हैं तो वो भी जल्दी ख़राब होने का डर है, तो उनके, उनको भी मंडी पहुंचाने का जल्दी से जल्दी काम होता है। तो उनके लिए वाहन यानी ट्रैक्टर या गल्ला पहुंचाने के लिए, अनाज पहुंचाने के लिए ट्रैक्टर मंडी मंडी में अगर उनका खुद का है तो कोई बात नहीं, नहीं तो बुक कर सकते हैं इस किसान रथ ऐप के थ्रू। तो किसान रथ योजना ऐप जो किसानों के लिए शुरू की गई है और ये कृषि मंत्री प्रेजेंट टाइम के हैं नरेंद्र नरेंद्र सिंह तोमर, इन्होंने शुरू की है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, हाल ही में अभी भारत सरकार ने डाक कर्मचारियों के लिए कोविड नाइन्टीन के कारण कितने कितने रुपए का मुआवजा रखा है? हाल ही में केंद्र सरकार ने डाक कर्मचारियों के लिए यानी पोस्टमैन्स के लिए कितने लाख का मुआवजा रखा है? तो देखिए, इसमें कई सारे, ढेर सारे ग्रामीण डाक सेवक भी हैं, ग्रामीण यानी गांव के भी पोस्टमैन हैं और शहरों के भी हैं। टोटल को मिलाएं तो हर, अगर इनमें से एक को भी, किसी को भी कोविड नाइन्टीन की जैसी कोई संक्रमण, कोई शिकायत हो जाती है तो इनको केंद्र सरकार 10 लाख रुपए की सहायता देगी। कितने की? 10 लाख रुपए की। 10 लाख की सहायता देगी केंद्र सरकार। अगर किसी भी डाक कर्मचारी को कुछ होता है, इसमें ग्रामीण डाक सेवक यानी डाक कर्मचारी भी हैं और शहरों के भी हैं, तो यही है, क्या है यही, क्या है ये, यह है ये सरकार ने जो डाक कर्मचारियों के लिए मुआवजा रखा है, वो मुआवजा कितना होगा? 10 लाख रुपए का। तो ये आपको याद रखना है। अच्छा, एक बात ध्यान से सुनिए, जो अभी उत्तर प्रदेश सरकार ने खाद्यान्न वितरण किया है, जो ये ऑलमोस्ट मैं बताऊँ तो एग्जैक्ट बताती हूँ, ऑलमोस्ट तो मैं 75 लैक्स बताया, 73.2 यानी तिहत्तर दशमलव दो लाख परिवार और 3 करोड़ लाभार्थी हो गए और 1.5 करोड़ मैट्रिक टन चावल। ये खाद्यान्न वितरण एक ही दिन में किया यूपी गवर्नमेंट ने। ये किस योजना के तहत किया था? तो प्रधानमंत्री गरीब कल्याण योजना के तहत। किसके? प्रधानमंत्री गरीब कल्याण योजना के तहत। ये याद रखना है, ठीक है, ये बिल्कुल याद रखना है आपको। दूसरी चीज ये ध्यान रखिएगा कि वर्ल्ड बैंक की और आईएमएफ की जो भी बैठक बताई है, जॉइंट मीटिंग जो हुई थी, जिसमें भारत का प्रतिनिधित्व हमारी प्रेजेंट टाइम की वित्तीय मंत्री ने किया है, निर्मला सीतारमन ने। तो ये इसके बारे में जान लीजिए कि ये क्या है, विकास समिति है, आईएमएफ और विश्व बैंक की विकास समिति, वर्ल्ड बैंक और आईएमएफ की विकास समिति है। ये आपको बिल्कुल ध्यान रखना है, भूलना नहीं है, ठीक। अब नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में, हाल ही में किस महाद्वीप में, किस महाद्वीप में विकास दर या वृद्धि दर शून्य रहने की घोषणा की है? हाल ही में किस महाद्वीप में किसने विकास दर या विकास दर नहीं कहेंगे इसको, वृद्धि दर कहें तो ज़्यादा अच्छा लगेगा। अभी एक अनुमानित घोषणा होती है ये सब। तो हाल ही में किस महाद्वीप में वृद्धि दर शून्य रहने की घोषणा किसने की है? हाल ही में किसने किस महाद्वीप में वृद्धि दर शून्य रहने की घोषणा की है? अब ये ऐसे भी क्वेश्चन आ सकता है कि हाल ही में मान लीजिए नाम दे दे किसने, जिसने की उसका नाम दे दे और वृद्धि दर शून्य रहने की घोषणा की है किस महाद्वीप में। ये ऐसे भी आ सकता है कि किस महाद्वीप मतलब किसने, तो हो गया। अब मान लीजिए नाम दे दे उसका महाद्वीप का कि इसमें घोषणा की है और किसने की है उसका नाम पूछ ले, तो कैसे भी आ सकता है। तो अब सुनिए बहरहाल, आईएमएफ ने, इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड ने एशिया महाद्वीप में, कहा एशिया महाद्वीप में, एशियन कॉन्टिनेंट में वृद्धि दर ज़ीरो रहने की घोषणा कर दी है। अब देखिए, ये कैसे, ये क्वेश्चन ऐसे ही आ सकता था, किस महाद्वीप में पूछ लेता? तो एशियन कॉन्टिनेंट में। अगर ये पूछ लिया होता किसने तो किसने ये पूछ लिया जाता तो आईएमएफ आंसर होता। तो मैंने दोनों को एक साथ ले लिया कि किसने किसमें, ठीक? तो बहरहाल एशिया, महाद्वीप एशिया में या एशियन कॉन्टिनेंट में आईएमएफ इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड ने वृद्धि दर शून्य रहने की घोषणा की है। एक आशंकित घोषणा जताई है ये, एक अनुमानित घोषणा है। ऐसा नहीं कोई श्योरिटी है, हालात बदल सकते हैं, श्योरिटी चेंज हो जा सकती है, लेकिन अभी घोषणा ऐसी की है आईएमएफ ने। अब मैंने आईएमएफ की और हालाँकि वर्ल्ड बैंक की वो बैठक थी, लेकिन मैंने आईएमएफ के बारे में उस टाइम क्यों नहीं बताया? मैं तब भी तो बता सकती थी, लेकिन अभी बता बता रही हूँ क्योंकि आईएमएफ का दूसरा क्वेश्चन ले लिया। इसी सेशन में दूसरा क्वेश्चन आ गया आईएमएफ का। तो सुनिए, आईएमएफ की स्थापना, इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड की स्थापना कब हुई? 1945 में, और इसका भी हेडक्वार्टर कहाँ है? वॉशिंगटन डीसी में, यानी वर्ल्ड बैंक और आईएमएफ दोनों का हेडक्वार्टर वॉशिंगटन डीसी यूएसए में है। आईएमएफ की सी ये एमडी एंड सीईओ कौन है? तो क्रिस्टलिना जॉर्जियाबा, क्रिस्टलिना जॉर्जियाबा ये इसकी एमडी एंड सीईओ या प्रेसिडेंट ऑफ़ आईएमएफ है, याद रखना आपको। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में रैपिड टेस्टिंग को लॉन्च करने वाला, ये शुरू करने वाला कौन सा राज्य बना है? हाल ही में किस राज्य में अभी रैपिड टेस्टिंग कोविड 19 के कारण शुरू की गई है? हाल ही में कोविड 19 के कारण रैपिड टेस्टिंग को लॉन्च करने वाला कौन सा राज्य बना है? अब देखिए, हर ढंग से मैं क्वेश्चन लेती हूँ, कुछ लॉजिक आप भी, जितने कंसेप्ट क्लियर होंगे, जितने ज़्यादा कंसेप्ट क्लियर होंगे, उतना ही क्वेश्चन किसी भी ढंग से बन जाए, आंसर देने में आसानी होगी। तो अभी बना है राजस्थान, पहला राज्य है जिसने कोविड नाइन्टीन के Covid nineteen corona virus disease 2019 के कारण रैपिड टेस्टिंग को शुरू किया है, रैपिड टेस्टिंग को शुरू किया है। तो ये रैपिड टेस्टिंग को शुरू करने वाला कोविड नाइन्टीन के कारण कौन बना है? राजस्थान। राजस्थान के भी मैंने कई सारे नेशनल पार्क आपको बताए हैं, सरिस्का, रणथंभौर, केवलादेव, घाना पक्षी विहार और डेजर्ट, और राजस्थान का एक कॉप सिटीजन ऐप भी बताया था आपको, जो पास के लिए शुरू हुआ था, याद है? और भी बहुत सारी बातें हैं, जैसे कि शिक्षा, बच्चों को एजुकेटेड करने के लिए क्या था, बच्चों को एजुकेटेड करने के लिए बताया था, एक रेडियो स्कूल शुरू किया गया है। तो राजस्थान के जो पिछले भी क्वेश्चन हैं प्लीज़ उनको भी रिवाइज करते रहिएगा। वैसे तो क्वेश्चन जो आते रहते हैं उनको लिंक करते चलते रहना चाहिए, पिछले वीडियोस को भी देखा करें और इस वीडियो को एक से दो बार देखा करें तो कंसेप्ट क्लियर हो जाएँगे। राजस्थान का जयपुर 2019 में वर्ल्ड हेरिटेज साइट में शामिल हुआ था और उसको अब प्रमाण पत्र भी मिल जा, मिल चुका, मतलब मिल चुका है। अभी तक तो बहुत दिन हो गए प्रमाण पत्र मिले हुए अभी ये यूनेस्को से।
अच्छा एक चीज़ और, जो वर्ल्ड हेरिटेज डे मनाया गया था अट्ठारह अप्रैल को, वो भी किसने मनाया था? यूनेस्को ने। किसने? यूनेस्को ने। और यूनेस्को का ही कल क्या था? एक क्वेश्चन आया था। यूनेस्को के बारे में ही मैंने आपको एक एक क्वेश्चन कल भी बताया था। खैर, यूनेस्को की बात हो रही है तो United Nation Educational Scientific Cultural Organisation और यूनेस्को की स्थापना मैंने आपको कई बार बताई और इसके हेड के नाम भी बताया है। ऑड्रे अज़ूले पेरिस में हेडक्वार्टर है। तो ज़रा बताइए इस्टेब्लिशमेंट ईयर क्या है इसका? इस्टेब्लिशमेंट ईयर क्या है ये भी बताइए। ठीक? ओके। जो वर्ल्ड हेरिटेज डे है वो भी यूनेस्को मनाता है उसको। अच्छा तो राजस्थान की बात हो गई। राजस्थान की गवर्नर कौन है? Kalraj Mishra, Ashok Gehlot chief minister, Jaipur capital है। याद रखना है आपको। क्वेश्चन देखिए तो फ्रेंड्स, हाल ही में किसने अभी स्पोर्ट्स बाइक नोटल, ब्रांड नोटल का अधिग्रहण किया है? हाल ही में किसने अभी स्पोर्ट ब्रांड नोटल का अधिग्रहण किया है? तो एक ये स्पोर्ट बाइक है, एक स्पोर्ट का ब्रांड है नोटल। तो किसने अभी स्पोर्ट स्पोर्ट ब्रांड नोटल का अधिग्रहण किया है? तो ये क्या है? टीवीएस ने टीवीएस ने कर लिया है अधिग्रहण। किसका? स्पोर्ट के लिए जो ब्रांड आता है कौन सा? नोटल। इसका टीवीएस ने अधिग्रहण कर लिया है। किसने? टीवीएस ने। तो इसको याद रखिएगा, टीवीएस बहुत फेमस मोटरसाइकिल कंपनी है और ये नोटल भी मोटरसाइकिल है, ये ब्रांड है स्पोर्ट का, और ये टीवीएस भी एक मोटरसाइकिल कंपनी है। तो नोटल का अधिग्रहण किसने कर लिया है? टीवीएस ने। याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में अभी क्रिक किंगडम के क्रिक क्रिक किंगडम एकेडमी के नए ब्रांड एम्बेसडर कौन बनाए गए हैं? क्रिक किंगडम एकेडमी के ब्रांड एम्बेसडर कौन अभी बनाए गए हैं? हाल ही में कौन नए brand ambassador Crick Kingdom Academy के बनाए गए हैं? तो क्रिक किंगडम ये क्या है? ये ऑनलाइन एकेडमी है क्रिकेट की और दुबई में है। दुबई की है ये ऑनलाइन एकेडमी क्रिकेट की है। क्या नाम है इसका? क्रिक किंगडम, क्रिक किंगडम। और इसी के भी नए नए ब्रांड एम्बेसडर बने हैं। कौन? रोहित शर्मा। कौन? रोहित शर्मा। रोहित शर्मा का नाम सबने सुना होगा। अब रोहित शर्मा को नया ब्रांड एम्बेसडर बना दिया गया है। क्या है? क्रिक किंगडम। ये ब्रांड ब्रांड एम्बेसडर बन गए क्रिक किंगडम की। ये दुबई की है, ये भी बता दिया आपको, क्रिकेट के लिए है। देखिए अब इसका पर्पस क्या है? पर्पस ये है कि जो भी एकेडमी है क्रिकेट की, उसको स्टूडेंट्स को, कोच को, सबको सेपरेट सेपरेट ऑनलाइन, मतलब ऑनलाइन कोचिंग है ये, और यहाँ बहुत कुछ मिल जाएगा। जैसे कि कोच के लिए कोचेस जो होते हैं, कोच के लिए एक अलग कोचिंग मिल जाएगी ऑनलाइन पे ही। ऑनलाइन अगर कोच पढ़ना चाहते हैं तो वो मतलब यहाँ से कोच कोचिंग ले लेंगे। हाँ, फ्री ऑफ कॉस्ट ही होगा I think so, इसमें कुछ ऐसा दिया तो नहीं है, लेकिन फ्री ऑफ कॉस्ट होगा, ऑनलाइन है बहरहाल। स्टूडेंट्स अगर लेना चाहते हैं कोचिंग तो वो भी ले सकते हैं। क्रिकेट एकेडमी अगर मतलब एजुकेशन लेना चाहती है, कुछ ट्रेनिंग कोचिंग जो भी है वो भी ले सकती है। तो इसमें तीनों को मिलेगा, स्टूडेंट्स को, कोचेस को, यानी कोच जो होते हैं, और एकेडमी जो ऑफलाइन क्रिकेट एकेडमी थी और अभी फ़िलहाल वो वर्किंग तो है लेकिन लॉकडाउन की वजह से कुछ नहीं हो सकता, हो पाता है, तो वो भी एकेडमी के लोग भी वो ले सकते हैं। तो ये ऑनलाइन कोचिंग मिलेगी इससे, क्रिक किंगडम ये ऑनलाइन ही कोचिंग देगी, क्रिकेट एकेडमी है दुबई में, ठीक है, ऑनलाइन है, याद रखिएगा। और इसके नए ब्रांड एम्बेसडर कौन बने हैं? रोहित शर्मा। हाल ही में Axis, Axis mobile app, sorry X S S app, S S app को लॉन्च अभी किस राज्य सरकार ने किया है? हाल ही में किस राज्य सरकार ने एस एस ऐप को लॉन्च किया है? हाल ही में किस राज्य सरकार ने अभी एस एस ऐप को लॉन्च किया है? तो एस एस ऐप किसने शुरू किया है? किसने? दिल्ली गवर्नमेंट ने। देखिए दिल्ली गवर्नमेंट ने बहुत सारे हॉटस्पॉट बनाए हैं जिन एरिया पे कोविड नाइन्टीन के पेशेंट मिले हैं, बहुत से हॉटस्पॉट बनाए हैं। उन तमाम हॉटस्पॉट पर आपको पता है काफ़ी निगरानी है ना, देख रेख सब चल रही है। तो जो दिल्ली गवर्नमेंट के ऑफिसर्स हैं, जो अधिकारी हैं, वो खुद जाकर टेस्टिंग करेंगे इस कोविड नाइन्टीन के दौर में जो हॉटस्पॉट एरिया है, तो जो जो ठीक होते जाते होंगे लोग या जो भी है, तो वहाँ पर बहरहाल जो अधिकारी हैं वो जाएँगे और टेस्टिंग करेंगे। किसकी? लोगों की, लोगों की टेस्टिंग करेंगे जो कोविड नाइन्टीन के, देखिए कोविड नाइन्टीन पे, कोविड नाइन्टीन पेशेंट की वजह से जो हॉटस्पॉट डिक्लेयर किए गए हैं वहाँ और भी तो लोग रहते हैं, तो तमाम लोगों की टेस्टिंग करने के लिए अधिकारी खुद जाएँगे, ऑफिसर्स जाएँगे और उस डेटा को एक ऐप में कलेक्ट करेंगे। क्या करेंगे? एक ऐप के अंदर उसको कलेक्ट करेंगे और वही ऐप होगा एक्सिस ऐप। ये एक्सिस ऐप जो है ये किसने शुरू किया है, किसने लॉन्च किया है एक्सिस ऐप? तो ये एक्सिस ऐप लॉन्च किया है दिल्ली गवर्नमेंट ने। किसने? दिल्ली गवर्नमेंट ने। अब तो बात समझ में आ गई होगी ना, जो कोविड नाइन्टीन के चलते जो हॉटस्पॉट एरिया डिक्लेयर किए गए हैं वहाँ पे लोगों की सुरक्षा के लिए सेल्फ टेस्टिंग के लिए जाएँगे ऑफिसर्स, ठीक है। एक्सिस ऐप, ये एक्सिस ऐप जो है इसी में डेटा कलेक्ट करेंगे, याद रखिएगा। तो ये Axis mobile app, Axis mobile app या एक्सिस मोबाइल ऐप को किसने शुरू किया है? तो ये किया है दिल्ली गवर्नमेंट ने शुरू। अनिल बैजल, अनिल बैजल कौन है? गवर्नर है, लेफ्टिनेंट गवर्नर है लेकिन, और अरविंद केजरीवाल चीफ मिनिस्टर। कौन है Arvind Kejriwal? Chief minister. Next question है, हाल ही में अभी ई लर्निंग प्लेटफॉर्म स्माइल किसने शुरू किया है? हाल ही में ई लर्निंग के लिए प्लेटफॉर्म स्माइल किस राज्य सरकार, किस राज्य सरकार ने शुरू किया है? हाल ही में किस स्टेट गवर्नमेंट ने, किस राज्य सरकार ने ई लर्निंग के लिए, क्या ई लर्निंग के लिए एक प्लेटफॉर्म स्माइल शुरू किया है? तो राजस्थान सरकार ने। अभी आपको थोड़ी देर पहले बताया था और उस दिन भी क्वेश्चन लिया था कि रेडियो सुरक्षा अभियान शुरू किया है स्टूडेंट्स यानी छात्रों के लिए, किसने? राजस्थान सरकार ने। और अभी ई लर्निंग प्लेटफॉर्म का भी शुरू कर दिया, इसका नाम क्या रखा है? स्माइल। क्या रखा है? स्माइल। तो अब ये क्या है? ई लर्निंग और रेडियो, और ई लर्निंग से पता चल रहा है कि ये लर्निंग के लिए ये, तो ये ई भी लगा हुआ है ना दोस्तों, इसमें लर्निंग के साथ ई भी तो है, तो इसमें लॉजिक लगा लीजिए कि ये ई लर्निंग प्लेटफॉर्म है, तो इसका मतलब ये है कि ये ऑनलाइन बच्चों को एजुकेशन देने के लिए, लर्निंग करवाने के लिए है। और रेडियो के थ्रू क्या है, एजुकेशनल प्रोग्राम आएँगे जिससे स्टूडेंट सीखेंगे, यानी कि टीचिंग और रीडिंग, टीचिंग और रीडिंग दोनों की हैबिट बनी रहे, दोनों से पढ़ने लिखने का काम लगातार चलता रहे लॉकडाउन के अंदर भी, इसीलिए एक ऑनलाइन प्लेटफॉर्म है ये ई लर्निंग प्लेटफॉर्म, इसका नाम स्माइल है। ये अभी राजस्थान सरकार ने शुरू किया है। और राजस्थान के बारे में तो मैंने सब कुछ आपको अभी बताया है। और जो रेडियो प्रोग्राम आएँगे वो रेडियो एजुकेशनल, मतलब एजुकेशनल रेडियो स्कूल जो शुरू किया है राजस्थान सरकार ने, उसे एजुकेशनल प्रोग्राम आएँगे स्टूडेंट्स के लिए। और ये ऑनलाइन है ई लर्निंग प्लेटफॉर्म स्माइल। इसमें टीचर्स के लिए, टीचर्स का ये इंपॉर्टेंस है कि टीचिंग देंगे वो इस प्लेटफॉर्म के थ्रू, और स्टूडेंट्स का क्या है कि वो पढ़ेंगे, तो ये इससे भी एक online habit, online e learning platform Smile से बहुत बेनिफिट होगा। और अभी राजस्थान का मैंने आपको डिस्क्रिप्शन दिया है, इसके गवर्नर, चीफ मिनिस्टर और नेशनल पार्क वगैरह वगैरह का। ठीक, नेक्स्ट क्वेश्चन और लास्ट क्वेश्चन, हाल ही में अभी किस बैंक ने, हाल ही में अभी किस बैंक ने सुरक्षा ग्रेड ऑपरेशन या सुरक्षा ग्रेड अभियान शुरू किया है। हाल ही में किस बैंक ने अभी सुरक्षा ग्रेड अभियान या सुरक्षा ग्रेड ऑपरेशन शुरू किया है? तो अभी H D F C bank ने। किसने? H D F C bank ने। अब देखिए, बहुत पब्लिक, लगभग सारी पब्लिक है जो लॉकडाउन के होते हुए भी ज़रूरी, बहुत ज़रूरी जब काम होता है, सामान लेना होता है तो तो जाना ही पड़ता है मार्केट। तो हम मार्केट जाते हैं, कुछ घंटों के लिए वो खुलता है और सबको लगता है कि भाई ज़रूरी सामान जो डेली नीड की शॉप्स होती हैं, डेली बेसिस के जो यूज़ होते हैं, डेली यूज़ की जो सामान होते हैं, तो वो तो इंसान उस बहुत ज़्यादा ज़रूरी चीज़ों के लिए तो जाएगा ही, है ना। लेकिन उसका भी एक सीमित और बहुत जल्दी से ले और वापस आ जाए, बहुत जल्दी से लिया और वापस आ गए। तो ज़रूरत पूरी करने के लिए मार्केट जाना भी अगर पड़ता है लॉकडाउन के अंदर, तो वो जो है वहाँ पर भी उस वक्त भी सोशल डिस्टेंसिंग प्रॉपर तरीके से बनी रहे, इसी के लिए सुरक्षा ग्रेड अभियान यानी सुरक्षा ग्रेड ऑपरेशन HDFC ने शुरू किया है। किसने? HDFC ने। सुरक्षा ग्रेड अभियान, सुरक्षा ग्रेड ऑपरेशन। अब ये है क्या, मान लीजिए जो हमारी डेली रिक्वायरमेंट्स बेसिक नीड्स होती हैं, उनकी जो शॉप होती है वहाँ पर जाते हैं, लोग होते हैं, भीड़ भी लगी होती है। तो जब लोग खड़े होते हैं कि एक मीटर की दूरी रख, रखने के लिए कहा जाता है, तो वहाँ पे कुछ सर्कल्स बनाए गए होंगे कुछ कुछ मीटर की दूरी से, क्या थोड़े थोड़े डिस्टेंस के हिसाब से सर्कल बनाए गए होंगे और उसी में लोगों को खड़े होके वेट करना है और जब अपना नंबर आए तो सामान लेना है। तो दोस्तों बहुत ज़्यादा रिक्वायरमेंट हो तो ही जाएं सामान लेने, अदरवाइज़ बिल्कुल ना जाएं। जो ज़रूरी सामान है वही कलेक्ट करें। तो समझना आपको ये है कि क्या है ये सुरक्षा ग्रेड ऑपरेशन, ये HDFC का, कि भाई जब हम जाते हैं शॉप्स पे सामान लेने के लिए जो बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, तो वहाँ पर सोशल डिस्टेंसिंग का बेहतरीन या बेहतर तरीके से पालन हो सके, इसको फॉलो किया जाए। तो थोड़ी थोड़ी दूर पर सर्कल्स बनाए जाएंगे, उन सर्कल में लोग खड़े होंगे और अपना अपना नंबर आने पर उस मतलब वेट करेंगे और नंबर आने पर अपना सामान लेंगे। यही है ये आपका सेफ्टी ग्रेड ऑपरेशन, जिसका नाम रखा गया है सुरक्षा ग्रेड ऑपरेशन या सुरक्षा ग्रेड अभियान। क्या है? सुरक्षा ग्रेड अभियान HDFC का। तो आपको याद रखना है। ज़रूर बताएं current affair कैसा लगा, आज का सेशन कैसा था। ज़्यादा से ज़्यादा प्लीज़, और सारे लोग, आप लोगों से रिक्वेस्ट है, वीडियो देखें, like share करें और अच्छे कमेंट्स भी करें। नए लोगों से रिक्वेस्ट है कि subscribe ज़रूर करें और बेल आइकन को हिट कर लें। Thanks for watching.